नमस्कार, हमारी इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं सुमित चौधरी। सुदर्शन न्यूज की मुहिम रंग लाने लगी है। दिल्ली से सटे गाजियाबाद में एक महिला अपने ससुराल वालों के खिलाफ संघर्ष कर रही है। ममता नाम की यह महिला अपने पांच महीने के मासूम बच्चे के साथ पति के घर के बाहर धरने पर बैठी थी। ससुराल वालों ने उसे घर से बाहर निकाल दिया और महिला के बार बार गुहार लगाने के बावजूद घर में घुसने नहीं दे रहे हैं। लगातार वो महिला सुदर्शन न्यूज से जब इस मामले की पड़ताल की तो हम हैरान रह गए कि पूरे मामले में ससुराल वालों ने ममता को घर में घुसने नहीं दिया है और पुलिस की मदद घर वालों ने ले रखी है। यही कारण है कि ससुराल वालों की हर साजिश में पुलिस शामिल है। मोदीनगर पुलिस ने अपना हक मांग रही महिला को पहले जबरन अस्पताल भिजवाया और बाद में झूठा आरोप लगाकर जेल भेज दिया। के एस एस पी ने कार्रवाई।
खोलो गेट, गेट खोलो, ताला क्यों लगाया है?
छोटे बच्चे के साथ महिला कैसे रच सकती थी साजिश?
मुझे एस एस पी साहब का चाहिए नंबर।
क्या चार महीने का मासूम कर सकता था शांति भंग? गाजियाबाद मुरादनगर के राधेश्याम विहार में अपने चार महीने के बच्चे के साथ अनशन पर बैठी ममता को यूपी पुलिस ने काल कोठरी में डाल दिया है। ममता का कसूर सिर्फ इतना है कि उसने ससुराल वालों के खिलाफ इंसाफ की लड़ाई करने की ठानी। ममता जब ससुराल वालों के खिलाफ दहेज उत्पीड़न का केस लेकर पुलिस के पास पहुंची तो ससुराल वाले इस पर नाराज हो गए और उन्होंने ममता को गर्भावस्था में ही घर से बाहर निकाल दिया। ममता कई दिनों तक ससुराल के बाहर ही अनशन पर बैठी रही। ममता के ऐसा करने पर ससुराल वालों ने उस पर झूठा आरोप लगाकर उसे जेल भिजवा दिया। ममता को इस तरह जेल में डाले जाने पर यूपी पुलिस पर कई सवाल खड़े हो गए हैं। प्रशासन की लापरवाही से एक पीड़िता के साथ उसके चार महीने के मासूम बच्चे को भी सलाखों के पीछे भेज दिया गया है। एक मासूम और अबला महिला के खिलाफ पूरा सिस्टम खड़ा हो गया है। ममता के पति और ससुर रसूखदार लोग हैं, जिस वजह से नेताओं के इशारे पर पूरी मुरादनगर पुलिस उसके खिलाफ खड़ी हो गई है। सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि क्या एस एस पी को इस मामले में कार्रवाई करने की भी जरूरत नहीं पड़ी?
क्या चार महीने का मासूम शांति भंग कर सकता था? क्या छोटे बच्चे के साथ ममता कोई साजिश कर सकती थी? महिलाओं को इंसाफ दिलाने के लिए ढेरों संस्थाएं खुली हैं, लेकिन हैरानी होती है सिस्टम के खिलाफ संघर्ष कर रही एक अबला और मासूम बच्चे की मां की मदद के लिए कोई आगे नहीं आ रहा है। Bureau report, Sudarshan news. तो तमाम संगठन जो हैं मुखदर्शक बने हुए थे जब ये महिला सुदर्शन न्यूज के पास आई। तमाम दरों पर जाकर थक चुकी थी ममता और उसके बाद सुदर्शन न्यूज के पास पहुंची। सुदर्शन न्यूज के प्रधान संपादक श्री Suresh Chavhanke ने न सिर्फ ममता की बात सुनी बल्कि उसे आश्वासन दिया उसकी मदद का। उसके बाद एक टीम सुदर्शन न्यूज की तरफ से ममता के साथ रवाना हुई, उसके ससुराल पहुंची और जाकर हमारी इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्टर मनु लखोत्रा ने बाकायदा जायजा लिया कि क्या कुछ वहां पर चल रहा है। ससुराल वाले बाहर निकलकर बात करने को तैयार नहीं थे। उसके ससुराल वाले दरवाजे पर ताला लगाकर घर के अंदर छिपे हुए थे। कुछ भी जानकारी वहां से नहीं मिल पा रही थी। लगातार महिला के साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा था। महिला को गिरफ्तार करने की, उसे जेल भेजने की धमकी दी जा रही थी। कुछ देर के बाद महिला को अस्पताल पहुंचा दिया जाता है। पुलिस से जानकारी मांगी जाती है तो पुलिस के अधिकारी इस पूरे मसले पर बोलने को तैयार नहीं होते। राज्य के महिला आयोग के सदस्य राजरानी देवी से राजदेवी चौधरी से बात करने की कोशिश की जाती है, वो बात करती हैं लेकिन सही तरीके से उन्होंने भी इस पूरे मसले पर बोलने से इनकार कर दिया। उनका कहना था कि किसी भी तरीके की रिपोर्ट उन्हें नहीं मिली है और वो इस पूरे मामले में कुछ नहीं कर सकती। उसके बावजूद भी उन्होंने ममता से मिलकर कोई भी जानकारी लेने की कोशिश तक नहीं की। लेकिन अब सुदर्शन न्यूज की ये मुहिम कामयाब लगती हुई नजर आ रही है। जो मुहिम सुदर्शन न्यूज ने उठाई थी उसका फायदा कहीं ना कहीं अब ममता को मिलता हुआ नजर आ रहा है। ममता को अब ये आस बंधने लगी है कि जल्द ही उसे न्याय मिल जाएगा। न, महिला आयोग ने इस पूरे मसले पर संज्ञान लिया है। केस दर्ज यहां पर राष्ट्रीय महिला आयोग की तरफ से किया गया है और अब जल्द ही ममता को न्याय मिल सकता है। राजीव शर्मा जी जो मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं, लगातार इस मसले को ट्रैक कर रहे थे। उन्होंने भी सुदर्शन न्यूज की काफी मदद करी, जो लगातार इस पूरे मसले पर सुदर्शन न्यूज के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे थे। आज एक बार फिर से हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं राजीव जी। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ एक बार फिर से इस प्रोग्राम में जुड़ने के लिए। मैं जानना चाहूंगा कल से अब तक किस तरह की कार्रवाई की गई है राजीव जी?
कल भी मैं आपको अवगत कराया था, परसों जैसे ही मेरे को पूरे मामले का संज्ञान आया, मैंने कल भी बताया था कि मैं राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग में जो संबंधित अधिकारी हैं उत्तर प्रदेश के मामले देखते हैं, उनसे मिला था, पिटीशन फाइल की थी और उसमें जो है आज ये हुआ पॉजिटिव, अगला कदम ये हुआ राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग ने केस रजिस्टर्ड कर लिया है।
जी हम्म हम्म
मुझे आश्वासन दिया गया है कि जल्द ही जो है संबंधित अधिकारी को नोटिस भेजने का आदेश जो है पारित कर दिया जाएगा।
जी।
आज सुबह मैंने साढ़े नौ बजे माननीय महिला एवं बाल विकास मंत्री जी हैं माननीय मेनका Gandhi जी, उनके निवास पर बात की, उनसे जो है पूरी घटना से उनको अवगत कराया।
हम्म
उन्होंने कहा राजीव जी पूरे मैटर को आप मेरे पास ईमेल करिए तत्काल और मैं इस पर संज्ञान लूँगी। मैंने उनको मेल किया, फिर अवगत कराया। उन्होंने भी मुझे आश्वासन दिया कि ये उत्तर प्रदेश में जो है गलत है और जुल्म हो रहा है।
जी।
उसके बाद मैंने माननीय राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष हैं ममता शर्मा जी, उनको भी मेल किया है दोपहर दो बजे।
हम्म
और राष्ट्रीय बाल अधिकार आयोग की जो चेयरपर्सन हैं कुशल कुशल सिंह कुशल सिंह जी, उनको भी मेल किया है।
हम्म हम्म
उनके पी पी एस हैं कंचन सिंह, उनसे भी मेरी बात हुई, उन्होंने कहा मेल प्राप्त हो गया और हम इसमें तत्काल एक्शन लेंगे।
तो बिल्कुल कहीं ना कहीं जो मुहिम सुदर्शन न्यूज आगे लेकर चल रहा था वो मुहिम कहीं ना कहीं कामयाब होती हुई दिखाई दे रही है। मेरे साथ फिलहाल राजकुमार कौशिक वरिष्ठ अधिवक्ता हैं, सुप्रीम कोर्ट के मौजूद हैं। कौशिक साहब, ये जो पूरा मामला है, अगर टेक्निकल पॉइंट से अगर आप समझा सकें, पूरे मामले में इस तरीके के हालात आखिर क्यों बने? क्या इस तरीके की एक लीगल प्रोसीडिंग एक महिला के खिलाफ जो न्याय मांग रही थी अपने लिए और अपने बच्चे के लिए, इस तरीके की प्रोसीडिंग उसके खिलाफ की जा सकती थी?
हाँ, इसमें जैसे हमने इसको देखा है सारे मैटर को, इसमें मेन चीज ये है कि अगर वो महिला काफी टाइम से वहाँ पे अपनी कंप्लेंट वगैरह समथिंग अथॉरिटियों को दे रही थी, लेकिन उन्होंने एक्शन तो उन्होंने उन, उन पर्सनों के Against लिया नहीं।
जी। जी।
और जब वहाँ पे वो बताया गया कि वो अनशन पर बैठी थी और उसी को हरासमेंट किया गया, और इस बीच में इन्होंने उस महिला के साथ में और उस बच्चे को भी जेल में भेज दिया गया, जबकि लीगली कोई भी अगर फॉल्ट था उस महिला का था कोई भी, और बच्चे का कोई फॉल्ट नहीं था, उसके उनके जो फैमिली मेंबर थे उसको हैंड ओवर करती पुलिस, और जो प्रशासनिक अधिकारी पहले उनको देते और उसके बाद में उसके महिला के खिलाफ कोई एक्शन ले सकते थे।
जी। जी।
लेकिन बच्चे का क्या इसमें फॉल्ट था? बच्चे का कोई फॉल्ट नहीं था, इसलिए सम जितने भी ये ऑफिसर है जो समथिंग, उनके खिलाफ लीगल एक्शन होना चाहिए इसमें।
नहीं कौशिक साहब, अगर अगर इस तरीके का कोई मामला संज्ञान में आता है और अगर इस तरीके का कोई केस चल रहा है आ, कोर्ट में, तो क्या उसकी प्रोसीडिंग्स क्या होती हैं? शुरुआत में किस तरीके का एक्शंस लिए जा सकते हैं?
नहीं, अगर कोर्ट में प्रोसीडिंग ऑलरेडी चली हुई थी तो पहले तो जो इनको हरासमेंट इन जो इनके जो हस्बैंड वगैरह फैमिली मेंबर उन, उनसे किया जा रहा था, तो उसमें ये महिला के उसके लिए पहले उनके कैंसिलेशन के लिए जा सकती थी वहाँ पे, बेल कैंसिलेशन हो, इनकी बेल कैंसिल कराया जाए।
जी। जी।
जी
उसके लिए भी हाई कोर्ट में ये डायरेक्शन करा सकती थी कि उनको इनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, लिया जा रहा है, क्योंकि इस बीच में जो इनको हरासमेंट इस लेडीज को हो रहा था, हरासमेंट केवल इन लोगों से नहीं हो रहा है, हरासमेंट इनको जो जो सपोर्ट है, प्रशासनिक सपोर्ट मिलनी चाहिए थी पुलिस और प्रशासनिक की, वो सपोर्ट भी नहीं मिल पाई इनको।
जी आ, मेरे साथ संदीप साहू अधिवक्ता हैं, वो भी मेरे साथ जुड़ चुके हैं।
लीगल
संदीप साहू साहब, इस पूरे मसले में अगर देखा जाए तो क्या एक महिला जो इस तरीके से अपने घर के बाहर बैठी है, ससुराल वालों से जगह मांग रही है, उनका ससुराल वालों का यह कहना है कि इस वक्त कोर्ट में केस चल रहा है इसलिए हम घर में घुसने नहीं देंगे, क्या कानून के तहत ऐसा कोई प्रावधान है कि महिला को घर में रहने के लिए जगह ना मिले?
नहीं, पहला तो मेरा नाम है सुदीप साहू, गाजियाबाद से। पहली बात तो ये जो ससुराल वाले कह रहे हैं ना कि क्या कहते हैं कि उसका मुकदमा चल रहा है तो इसलिए ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है कि वो उसमें रहे ससुराल के अंदर, ठीक है, ये बिल्कुल गलत कह रहे हैं।
जी जी सुदीप जी, माफ कीजिए। हम्म जी हम्म
डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के अंदर जो है प्रोविजन है राइट ऑफ रेजिडेंस।
जी
इसमें अगर उन्होंने डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के अंतर्गत कहीं मुकदमा डाल रखा है गाजियाबाद के अंदर, तो उसमें मजिस्ट्रेट साहब को ये पावर है कि वो जो संरक्षा अधिकारी होता है जिसे प्रोटेक्शन ऑफिसर कहते हैं, उसको भेज करके और इस महिला को उस उस मकान की पहले रिपोर्ट मंगाएंगे और इस महिला को उसमें एक जगह दिलाएंगे कि ये महिला उस मकान में किसी कमरे में रह सके।
जी जी
उसको इसके अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता है किसी भी प्रकार से, ये उसका राइट है।
ले, जी लेकिन सुदीप जी, अगर यहां पर जो पुलिस की प्रोसीडिंग्स है,
ससुराल वालों को कोई अधिकार नहीं है कि उसको और उसके बच्चे को निकाल दें और उसको रहने की जगह भी ना दें। इवन यहाँ तक कि भी है अगर वो महिला किराए पर रह रही है,
लेकिन सुदीप जी यहां पर जो प्रोसीडिंग पुलिस की तरफ से की गई है, जो कार्रवाई की गई है, वो महिला के खिलाफ ही की गई। पुलिस ने बाकायदा महिला को लॉ एंड ऑर्डर खराब करने के आरोप में जेल पहुंचा दिया। आरोप यह है कि कहीं ना कहीं पुलिस जो है वो भी दबाव में थी, तो क्या पुलिस के खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए तमाम उन अधिकारियों के खिलाफ जो इस तरीके की कार्रवाई कर रहे थे?
बिल्कुल होनी चाहिए कार्रवाई, अवश्य होनी चाहिए उनके खिलाफ, क्योंकि इस देश में आप देखेंगे और पूरे प्रदेश में आप देखिए अपराधी जो है खुले घूम रहे हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं है।
जी जी
लेकिन अगर कोई व्यक्ति अपने हक के लिए आवाज उठा रहा है तो उसके खिलाफ इस तरह की धारा एक सौ इक्यावन की कार्रवाई और तरह तरह की कानूनी कार्रवाई करके उसकी आवाज को दबाने की पूरी कोशिश की जाती है।
जी
जबकि जरूरत इस बात की थी पुलिस को और मजिस्ट्रेट को कि उसके अधिकार की वो संरक्षा कर दे और उसको जो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट है उसके तहत जो सुधार उसको मिल सकता था, जो उसके लिए रेमेडी थी, वो अवेलेबल कराते।
जी जी राजकुमार कौशिक जी, क्या इस वक्त जो महिला है वो यही चाहती है कि उसके बच्चे के साथ उसे घर में कम से कम रहने दिया जाए?
जी।
कोर्ट में केस चल रहा है वो एक अलग मसला है, उस पर हम नहीं जाना चाहते, लेकिन उससे पहले जिस तरीके से यहां पर सुदीप साहू साहब ने बताया कि महिला के पास ये अधिकार है कि वो घर में रह सकती है, तो क्या अब एक्शन जो है घर वालों के खिलाफ नहीं होना चाहिए? अगर होना चाहिए तो किन धाराओं के तहत ये एक्शन हो सकता है?
नहीं।
देखिए, इसमें जो है ना, जो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट है उसके तहत ये हो सकता है कि जो यहाँ पे जो प्रोटेक्शन ऑफिसर है वो सो मोटो इसका कॉग्निजेंस ले और वो कॉग्निजेंस ले करके एक रिपोर्ट तैयार करके जो हमारे कंसर्न मजिस्ट्रेट साहब हैं, जुडिशियल मजिस्ट्रेट साहब, उनको सबमिट करेगी वो।
जी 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 जी
उसके आधार पे वो तुरंत एक्स पार्टी ऑर्डर भी कर सकते हैं। इसके अंदर बड़ा एक प्रोविजन ये है कि तीन दिन की तारीख लगती है कम से कम पहली सुनवाई की, और बहुत तेजी के साथ इसमें काम होता है।
हम्म
अब हम लोग जो है कल इनके लिए मदद करने के लिए हम लोग इसी डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के तहत जो है कल इनकी मदद करने की हम पूरी कोशिश करेंगे गाजियाबाद में इनकी तरफ से।
जी राज आ, सुदीप साहू साहब और राजकुमार कौशिक जी बने रहे हमारे साथ। मेरे साथ राजकुमार राजीव शर्मा जी मौजूद हैं जो लगातार इस पूरे मसले पर हमारा साथ दे रहे हैं, मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं। राजीव जी, जब आपने कल इस पूरे मसले पर संज्ञान लिया, जब यहाँ हम प्रोग्राम कर रहे थे, उसके बाद आप लोगों ने अधिकारियों से बातचीत करी होगी, उनकी तरफ से किस तरीके का रिस्पॉन्स था?
दरअसल अधिकारी तो कोई बात सुनने को तैयार ही नहीं है किसी की, वो फ़ोन नहीं उठाते, कुछ लोग फ़ोन उठाते भी हैं तो वो उल्टे सीधे जवाब दे रहे हैं।
हम्म हम्म
आपने कल भी देखा था, आपने कई अधिकारियों को फ़ोनों भी लिया, कोई आदमी सुनने को सरकार तैयार नहीं है, प्रदेश सरकार का और किसी भी अधिकार का।
हम्म बिल्कुल। हम्म जी।
राजदेवी जी चौधरी जी जवाब देने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म
आपको क्या लग रहा है कि उत्तर प्रदेश के सरकार के अधिकारी इसमें न्याय अगर दिला पाते हैं तो उस महिला को दर दर नहीं भटकना पड़ता, ये खबर चैनल पर तीन दिन नहीं चलानी पड़ती।
जी बिल्कुल।
उत्तर प्रदेश सरकार से या उसके अधिकारियों से तो आप न्याय की उम्मीद ही छोड़ दीजिए।
हम्म
हमने तीन दिन फाइट की, इसमें दो दिन फाइट की और माननीय मानव अधिकार आयोग ने हमारी बात को सुना, समझा और पिटीशन को जो है स्वीकार किया और आज जो है हमने संबंधित जो भी विभाग हैं उनको भी कार्रवाई के लिए लिखा।
हम्म हम्म राजीव जी, उस दिन आ, महिला को जब जेल भेजा गया ममता को, उस दिन की अगर प्रोसीडिंग्स के बारे में आप बता सकें, उस दिन क्या कुछ हुआ था, एक बार हम दर्शकों को बताना चाहेंगे।
जी जी नहीं, उस दिन जी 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 उस दिन तो ये हुआ ही था कि महिला को, दरअसल सबसे बड़ी समस्या इसमें फिर वही आती है पुलिस प्रशासन की, साठगांठ पुलिस प्रशासन की है।
हम्म हम्म
उस दिन फॉर्मेलिटी ये हुई, दिखाया गया पब्लिक को कि महिला बीमार है, इतनी बीमार नहीं थी, बीमार ये थी, साजिशन ये दिखाया गया, उसको वहाँ से धरना स्थल से उठाने का एक प्लान था प्रशासन का और बीमारी के बहाने उसको उठा दिया गया।
हम्म हम्म हम्म
राज्य महिला आयोग की सदस्य राजदेवी चौधरी जी वहाँ मौजूद थी, संबंधित अधिकारी मौजूद थे।
हम्म
परसों उन्होंने बताया था कि इतनी तबीयत खराब नहीं थी उसकी, इतनी नहीं हालत बिगड़ी थी, आपको फोनों भी बताया था उसने।
हम्म बिल्कुल। हम्म
और उसके बाद एक बहाना था वहाँ से उठाने का, ससुराल पक्ष कहीं ना कहीं प्रशासन पर दबाव बना रहा है।
हम्म जी
उसके बाद जैसे ही महिला ने कहा कि मेरा इलाज ठीक हो गया, मैं ठीक हूँ और मैं वहाँ जाना चाहती हूँ, वहाँ चली गई।
हम्म
उसके बाद ये पता चला कि ससुराल वालों ने फ़ोन किया पुलिस को कि जी पथराव कर रही है महिला घर पर, इसलिए पुलिस आई, उसको अरेस्ट करके लेगी।
हम्म हम्म हम्म
मुद्दा इस बात का है कि जब छः महीने से वो महिला जगह जगह धक्के खा रही है, एस डी एम डी एम और एस पी सिटी जगह जगह एस एस पी को, उसकी कोई नहीं सुनना।
हम्म
ससुराल वालों ने एक कॉल की कि महिला घर पर पथराव कर रही है और पुलिस हरकत में आ गई।
जी।
आखिर अगर पुलिस इतनी सख्त होती, इतनी स्ट्रिक्ट होती, तो ये खबर तीन दिन मुझे नहीं लगता कि चैनलों की सुर्खियां बनती और हमें आपको जो है इसमें इतने लंबे समय तक।
सुदीप साहू साहब, जो यहां पर कार्रवाई की गई पुलिस अधिकारियों की तरफ से, महिला को जेल भेज दिया जाता है, तो इस पूरे प्रोसीडिंग्स के अंदर जिस तरीके से जो मुझे जानकारी मिली है, तो एस डी एम के पास यह अधिकार होता है कि अपने विवेक के अनुसार वो उस पर फैसला ले सकते हैं। तो क्या सेल्फ बेल मिल सकती थी महिला को?
बात तो इस मामले में ऐसा कोई मुद्दा नहीं था कि उसको गिरफ्तार करके जेल भेजा जाता।
जी।
नंबर एक, उसको चेतावनी दे करके कम से कम इतना किया जा सकता था कि भाई आप इस दरमियान उस मकान की तरफ नहीं जाएंगी, एक बात।
हम्म हम्म
लेकिन उसको अरेस्ट करके और छोटा बच्चा उसके साथ जेल भेजना, ये हंड्रेड परसेंट अमानवीयता है और ये सभ्यता के खिलाफ है। कोई भी कानून मानवता के लिए ही बनाए गए हैं, मानवता को देख के ही कानून बनते हैं और उसमें परिवर्तन किया जाता है।
जी
जब किसी के साथ एक छोटा सा बच्चा है और वो लेडीज कोई ऐसा नहीं कर रही कि किसी ने किसी का मर्डर कर दिया हो या किसी का बहुत गंभीर चोट पहुंचा दी हो, वो सिर्फ अपनी चीज के लिए कह रही है जो मेरी चीज है वो मुझे दे दो।
जी
दूसरी चीज, उसको ये पूरा था कि मजिस्ट्रेट साहब जो थे बल्कि उसकी मदद करते उल्टा। अगर यहीं पे ऐसा कोई होता, कोई बड़ा मजिस्ट्रेट होता या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते या और कोई बड़े ऑफिसर होते पुलिस के, तो पुलिस क्या उस, उसको भी लड़की को जो है उसको जेल भेजती? निश्चित नहीं। वो निश्चित रूप से ससुराल वालों के घर जाके और उसको एंट्री दिला के लाती और बाकायदा उसकी सुरक्षा करती।
जी
लेकिन यहाँ पे क्या है, कानून दो तरह का है, एक अमीर आदमी के लिए और एक साधारण आदमी के लिए।
बिल्कुल।
जब साधारण आदमी की बात आती तो वो सिर्फ जेल में दिखाई देगा, अमीर आदमी जो है वो बाहर घूमता रहेगा और प्रभावशाली लोग अपने पैसे के दम पर ही कानून से बचते चले आ रहे हैं। जो और इसके पीछे सीधा सीधा पुलिस और प्रशासन का हाथ होता है। अगर वो प्रशासन चाहे तो उसकी महिला की मदद अभी भी कर सकते हैं, उसको जेल से निकालने के लिए वो खुद प्रयास करें और उसको निकाल करके उसके ससुराल में वापस उसको प्रतिस्थापित करें, उसको स्थान दिलाएं जो उसका सम्मान है वहां पे।
राजकुमार कौशिक साहब, क्या यह सवाल एस डी एम साहब से नहीं पूछा जा सकता कि आखिर अगर उनके पास ये अधिकार था कि महिला को चेतावनी देकर छोड़ दिया जा सकता है और जिस तरीके के एलिगेशंस यहां पर लगाए गए थे वो तमाम एलिगेशंस की जांच करते, और क्या ये मान लिया जाए कि एक महिला जिसके पास पांच पांच महीने का बच्चा है वो घर पर पथराव कर सकती है? क्या इन तमाम चीजों की जांच नहीं होनी चाहिए थी? राजीव जी, राजीव शर्मा जी, आपसे पूछ रहा हूं।
जी बिल्कुल होनी चाहिए थी। और मैं इस मामले में एक चीज़ और बता दूं, अभी वरिष्ठ अधिवक्ता सुदीप साहू जी ने बताया, रियलिटी यही है कि अमीर के लिए कानून अलग होता, गरीब के लिए होता।
हम्म जी।
और कानून में एक शब्द है विवेक, संबंधित अधिकारी का विवेक।
जी। हम्म
संबंधित अधिकारी का जो विवेक है वो गरीब आदमी के मामले में नहीं जागता, अमीर आदमी के मामले में जागता है। किसी नेता के या किसी हाई प्रोफाइल आदमी के मामले में उन संबंधित अधिकारी का अपना विवेक काम करता है उनको रिहा करने के लिए, बहाल करने के लिए।
जी।
जब ऊपर से किसी अधिकारी का फोन आता है कि इस एक्ट के तहत जो है मजिस्ट्रेट अपने विवेक के आधार पर, संबंधित अधिकारी अपने विवेक पर अपने विवेक से जो है इसको कर सकता है। मगर वहीं जब गरीब आदमी का विवेक, गरीब आदमी के मामले की बात आती है तो अधिकारियों का विवेक काम नहीं करता और वो जो है कानून के आधार पर कार्रवाई कर देते हैं।
जी।
दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर यही लड़की किसी जो है सत्ताधारी पार्टी के सांसद की, विधायक की या किसी राज्य आयोग की या किसी अधिकारी की बेटी होती तो क्या तब भी उस स्थिति में यही यही कार्य किया जाता जो आज हो रहा है?
हम्म बिल्कुल सवाल यही है।
तब तो तब तो समाजवादी पार्टी के या सत्ताधारी पार्टी के, मैं किसी पर्टिकुलर पार्टी को टारगेट नहीं कर रहा हूं, किसी भी सत्ताधारी पार्टी के नेता होते और अगर उनकी किसी संबंधी की या किसी रिलेटिव की बेटी होती है, उनकी अपनी होती, जबरदस्ती कानून को तार तार करके जबरदस्ती घर में घुस जाते हैं और परिवार वालों को जेल भिजवा देते हैं और मारपीट करते हैं, जबरदस्ती तोड़फोड़ करते हुए घर में घुसते हुए मैंने कई लोगों को देखा है ऐसे मामलों में।
बिल्कुल बिल्कुल, कहीं ना कहीं राज्य सरकार पर भी सवाल है, अधिकारी जो पुलिस के हैं उन पर भी सवाल उठता है कि आखिर इस तरीके की कार्रवाई इस मम, ममता के खिलाफ क्यों की गई। वो महिला सिर्फ इंसाफ चाहती थी, अपने बच्चे के लिए एक आसरा चाहती थी, परिवार वालों के साथ रहना चाहती थी, इससे ज्यादा वो कुछ नहीं चाहती थी, किसी को जेल भिजवाने की उसकी मंशा नहीं थी। लेकिन इसके उलट उसके खिलाफ कार्रवाई की गई, पुलिस ने महिला को जेल पहुंचा दिया उसके पांच महीने के मासूम बच्चे के साथ। सवाल यह है, जिस तरीके से यहां पर सुदीप साहू साहब ने बताया कि विवेक से एस डी एम साहब इस पूरे मसले पर फैसला ले सकते थे, वो महिला की मदद कर सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। सवाल यही है, आखिर इतनी असंवेदनशील हमारी पुलिस, उसके अधिकारी और राज्य प्रशासन किस तरीके से हो सकते हैं। हालांकि जब हमने सपा के नेताओं से बात करने की कोशिश की, किस तरीके का आश्वासन उन्होंने हमें दिया, हालांकि कार्रवाई करने की बात कही गई है, क्या कुछ आज हुआ, आइए आपको सुनवाते हैं। राघवेंद्र जो नेता हैं सपा के, उन्होंने क्या कुछ कहा, सुनिए।
संज्ञान में अब आया है ये मामला, तो इसमें निश्चित रूप से कार्रवाई होगी, क्योंकि ये मामला संज्ञान में नहीं था। राज्य सरकार निश्चित तौर पर अच्छे काम करती थी, जो स्थानीय स्तर पर जो जिसे प्रशासनिक जो अधिकारी हैं या जो पुलिस के अधिकारी हैं, कहीं कहीं जो सही तरीके से काम नहीं कर रहे हैं, जो सही तरीके से काम नहीं करेगा उसको निश्चित रूप से दंड मिलना चाहिए। अब ये पार्टी हाईकमान के भी संज्ञान में ये मामला आ रहा है और इसे मैं भी उनके संज्ञान में डालूंगा।
रा, राघवेंद्र।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं जो पूरा मामला है वो संज्ञान में लाने की बात यहां पर की गई है। हमने कुछ देर पहले राघवेंद्र जी से बातचीत की थी, तब उन्होंने हमें यह आश्वासन दिया जिसमें उन्होंने कहा कि राज्य सरकार इसमें आश्वासन देती है कि महिला को कहीं ना कहीं जो है न्याय दिलवाया जाएगा, उन तमाम संबंधित अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी जिनकी तरफ से इस तरीके की कार्रवाई महिला के खिलाफ की गई है। और सवाल यह है कि क्या उत्तर प्रदेश की पुलिस जो महिला के खिलाफ यह आरोप लगा रही थी कि लॉ एंड ऑर्डर खराब हो चुका है, लॉ एंड ऑर्डर खराब कर देगी महिला ममता, तो क्या ये वही उत्तर प्रदेश की पुलिस है जो अमूमन मीडिया की तस्वीरों में सामने आ जाती है महिलाओं पर बर्बरता से लाठियां भांजती हुई? क्या ये वही उत्तर प्रदेश की राज्य सरकार है जो लगातार ये दावे करती है कि कानून व्यवस्था सुधर रही है? क्या ये वही उत्तर प्रदेश है जहां आए दिन महिलाओं की आबरू को तार तार कर दिया जाता है? वही उत्तर प्रदेश की पुलिस ये दावे कर रही है एक महिला अपने पांच महीने के मासूम बच्चे के साथ लॉ एंड ऑर्डर खराब कर रही थी। क्या इस तरीके की कार्रवाई महिला के साथ करना दुर्व्यवहार नहीं? आखिर किस तरीके से ममता को न्याय मिल पाएगा? हालांकि अब आस बंधने लगी है, राज्य सरकार के जो नेता हैं वो भी अब कहने लगे हैं कि महिला को कहीं ना कहीं न्याय दिलवाया जाएगा। सुदर्शन न्यूज की मुहिम लगातार ये आगे बढ़ रही है, जिसका अब कहीं ना कहीं फायदा नजर आने लगा है। वो मुहिम का रंग जो है नजर आने लगा है। ममता के लिए तमाम संगठन आगे आने लगे हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग ने इस मामले में केस दर्ज किया है और ममता को न्याय दिलवाने की बात कही है। राजीव जी, तमाम अधिकारी जो हैं वो कहीं ना कहीं संदेह के घेरे में हैं। ममता अगर किसी मसले पर शिकायत करती है, महिला जो है पुलिस से अगर तमाम अधिकारियों से कहती है तो पुलिस नहीं पहुंचती है, लेकिन इसके उलट अगर ससुराल वाले इस बात के लिए फोन कर देते हैं कि महिला उसके घर के बाहर बैठी हुई है, वो आत्मदाह कर लेगी, वो कुछ उल्टी सीधी हरकत कर देगी, तो महिला तो पुलिस वाले तुरंत एक्टिव हो जाते हैं। ऐसा क्यों? ये दोहरा मापदंड क्यों अपनाया गया?
मैं बता रहा हूँ ना, रसूखदार और कमजोर लोग, पुलिस को पता है, पुलिस और जो परिजन हैं, ससुराल पक्ष के जो लोग हैं, उनको पता है कि इस महिला के साथ कोई नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
अगर कानून के तहत किसी भी टेक्निकल पॉइंट से इसको जेल भेज दिया गया तो ये इसकी बेल कराने वाला कोई नहीं है, इसकी लड़ाई लड़ने वाला कोई नहीं है। जब मुद्दा ही जेल के अंदर चला जाएगा तो फिर पैरोकारी कौन करेगा, और पैरोकारी नहीं कर पाएगा कोई तो आज़ाद घूमेंगे।
हम्म
इस यहाँ जो है उत्तर प्रदेश में मैंने देखा है कई मामलों में, और कई मामलों में मैं भुगता भी हूँ, कई मामलों में मैं देख भी रहा हूँ लोगों को, वादी को प्रतिवादी और प्रतिवादी को वादी बनाने में पुलिस का खेल जो है अक्सर सामने आता है मीडिया के, अक्सर देखा है, वादी को एक मिनट में प्रतिवादी बना दिया जाता है और प्रतिवादी को वादी बना दिया जाता।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल।
दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा, अभी राघवेंद्र दुबे जी थे समाजवादी पार्टी से, उनका एक बयान आया कि दोषियों के खिलाफ कार्रवाई होगी, बख्शा नहीं जाएगा।
हम्म
पहले ही दिन महिला ने आशंका जता दी थी कि पुलिस जो है मुझे किसी आरोप में जेल भेज देगी।
जी, बिल्कुल।
आपने जताई थी, आपके चैनल के माध्यम से जताई थी।
हम्म
उसी समय एस पी ग्रामीण जगदीश शर्मा जी जो हैं उनका बयान आया था, ऑन रिकॉर्ड है कि महिला, इस महिला ने जो है नाक में दम कर दिया, इसको जेल भेजा जाएगा, जेल भेज दी, वही करके दिखा दी।
हम्म जेल भेज दिया जाएगा, बिल्कुल
एस डी एम ने भी अपना काम पूरा किया। एस डी एम महोदय को ये चाहिए था कि उस बच्चे की मानवता पे ध्यान रख लेते हैं, और इतना बड़ा एक सौ इक्यावन कोई गंभीर अपराध नहीं होता।
बिल्कुल। सवाल जो है वो एस डी एम की विवेक और उनके फैसले पर भी है।
आप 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 बात सुन आप मेरी बात सुन लीजिए। अभी जनता को मैं बताना चाहूँ, अभी सपा नेता जो है बयान दे करके गए दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा।
जी। हम्म
क्या मैं ये जानना चाहता हूँ प्रदेश सरकार से, क्या S D M Modinagar, S C O Modinagar, S S O Muradnagar और जो है एस पी ग्रामीण जगदीश शर्मा स्पष्ट रूप से हो गए, सिद्ध हो गया है ये तो, वो बता रहे हैं हम इसको जेल भेजेंगे और जेल भेज भी दिया, तो क्या इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, और करेंगे तो कब तक करेंगे, सवाल ये है।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल। सवाल यही है कि राज्य सरकार यहां पर पूरी तरीके से आश्वासन जरूर दे रही है कि यहां पर कार्रवाई की जाएगी।
और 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 सरकार।
बिल्कुल वापस आऊंगा राजीव जी आपके पास लगातार, लेकिन सुदर्शन न्यूज की इस मुहिम का असर अब दिखने लगा है। ममता को न्याय दिलाने की बात कही जा रही है। राष्ट्रीय महिला आयोग ने इस मामले में संज्ञान लिया है। क्या कुछ अब आगे होगा? क्या ममता को न्याय मिलेगा? जल्द लौटते हैं, वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।
तो लगातार सुदर्शन न्यूज की मुहिम के तहत यहां पर अब ममता को इंसाफ मिलने की आस बढ़ने लगी है। ममता को जल्द ही इंसाफ मिल जाएगा। तमाम संगठन जो अब तक कान में रुई डालकर बैठे हुए थे वो अब आगे आने लगे हैं, लेकिन इन तमाम संगठनों ने आगे आने में देरी कर दी। लगातार सुदर्शन न्यूज अपनी मुहिम को आगे बढ़ा रहा है और अब कहीं ना कहीं उस मुहिम का असर दिखने लगा है। राजीव शर्मा जी की गुहार के बाद, उनकी इन तमाम संगठनों के आगे अपनी पूरी ममता की बात पहुंचाने के बाद इन संगठनों ने इस मसले पर संज्ञान लिया है और अब उम्मीद है कि जल्द ही ममता को न्याय मिलेगा। एक कॉलर हमारे साथ हैं, उनकी क्या राय है इस पूरे मसले पर, आइए वो जानते हैं। नमस्कार जी, कहिए आपको क्या कहना है?
हेलो
जी बोलिए।
हेलो
जी बोलिए, क्या कहना है आपको?
हेलो नमस्कार। हेलो नमस्कार
जी बोलिए, क्या कहना है आपको?
सर, मैं तो बोल रहा हूँ इसका इसके साथ पहले पुलिस का कार्रवाई होना चाहिए। उत्तर प्रदेश पुलिस का इतना इतना गंदा रिकॉर्ड है, इतना गंदा रिकॉर्ड है, ये बच्चा को जेल में डालता है, इससे और इससे शर्मनाक बात और क्या। मैं तो बोल रहा हूँ कि मानव अधिकार को पहले पुलिस को एक्शन लेना चाहिए। वो कौन सा ऑफिसर है जो जेल में डाल दिया बच्चा समेत?
जी जी धन्यवाद। सवाल यही है कि आखिर पांच महीने के बच्चे को जेल में क्यों भेजा गया? क्या पुलिस इतनी असंवेदनशील हो चुकी है? क्या महिला वहां पर लॉ एंड ऑर्डर खराब कर सकती थी? सवाल एस डी एम पर भी हैं जो अपने विवेक से महिला के खिलाफ कोई कार्रवाई कर सकते थे, उसे आश्वासन दे सकते थे, उसकी मदद कर सकते थे और एक चेतावनी देकर, अगर महिला ने इस तरीके का कोई अपराध किया भी था तो उसे एक चेतावनी देकर छोड़ा जा सकता था, मानवता के आधार पर ऐसा किया जा सकता था। लेकिन ऐसा क्यों किया गया कि ममता के खिलाफ इस तरीके की कार्रवाई की गई, उसे जेल भेज दिया गया उसके पांच महीने के बच्चे के साथ? यही सवाल हम जानना चाहते हैं उन तमाम अधिकारियों से जिन्होंने ममता की उस वक्त बिल्कुल नहीं सुनी जब वो दर दर भटक कर अपने लिए मदद मांग रही थी। लगातार वो सिर्फ यही चाहती थी कि उसके बच्चे को घर में रहने के लिए इजाजत मिल जाए, उसके ससुराल वाले उसके बच्चे की मदद करें, उसे रहने के लिए जगह दें। लेकिन कोई भी अधिकारी, कोई भी आयोग, तब कोई भी संस्था जो लगातार महिलाओं के सशक्तिकरण की, महिलाओं की सुरक्षा की बात करती है, आगे नहीं आई। और सवाल यह भी है कि उत्तर प्रदेश पुलिस इतनी असंवेदनशील कैसे हो सकती है? लगातार अखिलेश यादव इस बात का दावा करते हैं कि कानून व्यवस्था को सुधार लिया गया है, लेकिन हर रोज इस तरीके के नमूने देखने को मिल जाते हैं, इस तरीके के उदाहरण देखने को मिल जाते हैं कि महिलाओं के साथ किस तरीके की बदसलूकी उत्तर प्रदेश में इस वक्त हो रही है। एक लंबी फहरिस्त है जो लगातार मीडिया में आती रहती है कि किस तरीके की कानून व्यवस्था इस वक्त उत्तर प्रदेश में चल रही है। राजीव जी, शुरुआत सुदर्शन न्यूज के माध्यम से हुई, आप भी उस कारवां में जुड़े, कहीं ना कहीं जो पूरा साथ दिया आपने इस पूरे प्रकरण में सुदर्शन न्यूज का, काफी श्रेय आपका भी है। पूरे मामले में किस तरह की कठिनाइयां आपको आई?
दरअसल कठिनाई तो जो भागदौड़ करने में मुझे आई है, अगर संबंधित अधिकारी या संबंधित संस्थान खुद संज्ञान ले लेते हैं। आज मैंने सभी को मेल किए, फैक्स किए और सभी को बार बार कॉल करके बताया, अवगत कराया। दूसरा मैं एक चीज़ और कहूँगा, शिक्षक जो है देश का विधाता है, ये मानते हैं।
हम्म
शिक्षक जो स्टूडेंट्स को तैयार करता है वो I A S, I P S, जज, कलेक्टर, मजिस्ट्रेट, चेयरमैन, मंत्री, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, यहाँ तक कि राष्ट्रपति तक बनते हैं, ठीक है। और उन शिक्षकों को जो शिक्षा दे के इन लोगों को इतने बड़े ओहदे तक पहुंचा रहे हैं, उन शिक्षकों के, उन गुरुओं के साथ ऐसी ज्यादती आप सपने में भी नहीं सोच सकते।
जी। हम्म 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 बिल्कुल
हिंदुस्तान में महिला को, नारी को माता का दर्जा दिया गया है, देवी का दर्जा दिया गया है, पूजनीय बताया गया है, शास्त्रों में भी बताया गया है, और उनके साथ ऐसी ज्यादती आप सपने, जब भाग्य विधाता के, देश के भाग्य विधाता के साथ ये स्थिति है, तो आम मजदूर, रेडी पटरी वालों के साथ, अनपढ़ आदमियों के साथ पुलिस और कानून किस तरीके का व्यवहार करता होगा, ये सोचा जा सकता।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म ठीक जी बिल्कुल। सवाल यही है कि आखिर क्या तमाम इस तरीके के मसले मीडिया को उठाने पड़ेंगे? क्या कानून जो इन तमाम चीजों के लिए उत्तरदायी है वो कहाँ है? क्या तमाम अधिकारियों से मीडिया को सवाल करना होगा तब जाकर इस तरीके के लोगों को इंसाफ मिलेगा? विपिन गौर वरिष्ठ पत्रकार मेरे साथ मौजूद हैं। विपिन जी, पूरा मसला जो है वो आपने देखा, कहीं ना कहीं महिला को इंसाफ मिलना चाहिए था लेकिन उसे जेल मिली। किस तरीके से आप इस पूरे मसले को देखते हैं?
सुमित, पहले तो मैं सुदर्शन की टीम को बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने देश के हकीकत में जिस चीज के ऊपर मीडिया को काम करना चाहिए उस चीज के ऊपर काम कर रही है और एक बहुत ही अच्छी मुहिम है जिसमें आप काम कर रहे हैं।
जी।
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको उत्तर प्रदेश की दो तीन एक बड़ी खासियत बताता हूं कि अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं और आपके साथ कोई जालती हो रही है और आप पुलिस के पास कंप्लेंट करने जाते हैं तो पुलिस आपके ऊपर ही एफ I R या कोई ना कोई कंप्लेंट लगा देती है।
जी। जी।
इसका रीजन ये होता है कि आप दोबारा कंप्लेंट करने का भी जाए ना।
बिल्कुल।
और आज के अगर आप न्यूज़पेपर में देखेंगे तो सर्वे आया है, देश में उत्तर प्रदेश का पहला नंबर है जहां पर मर्डर सबसे ज्यादा है, रेप सबसे ज्यादा है, छेड़खानी की हरकत सबसे ज्यादा है, अटेम्प्ट मर्डर सबसे ज्यादा है। सबसे ऊपर जो आंकड़ा है वो उत्तर प्रदेश का है।
हम्म
मुलायम सिंह जी बोलते हैं कानून व्यवस्था सुधर रही है। कानून व्यवस्था इस तरीके से सुधार रहे हैं ये कि किसके साथ अन्याय हो रहा है तो उस पर अन्याय बढ़ाते रहो, बाद में अपने आप ही चुप हो जाएगा। इस तरीके से बढ़ा रहे हैं। एक महिला के ऊपर इतना बड़ा अत्याचार हो रहा है और सोचने वाली बात है कि उत्तर प्रदेश पुलिस उस मतलब उसके लिए कुछ कर ही नहीं रही है। आप देखिए कि अगर महि, उसी उन्हीं के घर की महिला के साथ कुछ ऐसी ज्यादती हो रही होती तो क्या करते।
उत्तर प्रदेश में जो महिला आयोग है वहाँ की राजदेवी चौधरी जो है, पहले उन्होंने तो बोला कि मुझे इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है, और आज के न्यूज़पेपर में वो खुद न्यूज़ छपवाती है कि उत्तर प्रदेश महिला आयोग उनकी मदद करेगा और उन्हें इंसाफ दिलाएगा।
जी बिल्कुल।
आप ये देख आप ये देखिए कि कोई भी समाजवादी पार्टी का नेता किसी भी अच्छे काम के लिए आज आगे आता है क्या? नहीं आता। कोई भी बुरे काम, जितने उत्तर प्रदेश में घटनाएं देख लीजिए ना आप, मुजफ्फरनगर देख लीजिए, उससे पहले आप कई सारी ऐसी घटनाएं हो गई कि उत्तर प्रदेश में रेगुलर ऐसी घटनाएं होती रह रही हैं।
बिल्कुल, ये सबके सामने है किस तरीके के हालात इस वक्त उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था के हैं, और वही पुलिस इस बात का जोर देती है, कहती है कि लॉ एंड ऑर्डर खराब हो रहा है, इसलिए महिला को उठाकर जेल में डाल दिया जाता है। हमने जो एस ओ हैं आर पी शर्मा जी, उनसे बात करने की कोशिश की, वो सुदर्शन न्यूज के साथ फोन लाइन पर आने के लिए तैयार नहीं है, सुदर्शन न्यूज से बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। साथ ही साथ जो एस एस पी हैं धर्मेंद्र यादव, हमने उनसे भी बातचीत करने की कोशिश की है, वो भी हमारे साथ बातचीत करने के लिए, इस मसले पर बोलने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। तमाम अधिकारियों से हम कोशिश कर रहे हैं, तीन दिन से लगातार हम इस मुहिम को आगे बढ़ा रहे हैं, तमाम अधिकारियों से बातचीत करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कोई भी सुदर्शन न्यूज से इस पूरे मसले पर बोलने के लिए तैयार नहीं है। आखिर क्यों ये अधिकारी इतने असंवेदनशील हैं, क्यों इस मामले पे बोलने के लिए तैयार नहीं है? क्या वास्तव में लगता है उन्हें कि उनसे कोई चूक हुई है? इसीलिए हम उनसे यह सवाल जानना चाहते हैं कि आखिर इस महिला के खिलाफ इस तरीके की कार्रवाई क्यों की गई। संदेह हम सिर्फ जता रहे हैं, हम किसी पर आरोप नहीं लगा रहे हैं, हम सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि एक महिला जो सिर्फ अपने लिए अधिकार चाहती है, अपने बच्चे के लिए अधिकार चाहती है, जो सिर्फ ये चाहती है उसके बच्चे का भविष्य सुधरे, और वो सिर्फ किसी को जेल पहुंचाने की उसकी मंशा नहीं थी, लेकिन उसके परिवार वालों ने उसे जेल पहुंचा दिया और उसमें पूरा साथ दिया उत्तर प्रदेश पुलिस ने, उत्तर प्रदेश के अधिकारियों ने और तमाम वो संगठन जो लगातार महिलाओं के सशक्तिकरण की, महिलाओं की सुरक्षा की बात करते हैं। कोई इस पूरे मामले पर आगे नहीं आया। राजदेवी चौधरी से हमने बातचीत की थी, उन्होंने साफ कह दिया कि मेरे पास इस तरीके की कोई रिपोर्ट नहीं है, मेरे पास इस तरह का कोई मामला नहीं आया है, मैं उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सकती हूं। और उसके बाद राजदेवी चौधरी ने कोई भी संज्ञान इस पूरे मामले पे नहीं लिया है। राजीव जी, आपसे जानना चाहूंगा उसके बाद क्या कुछ हुआ। राजदेवी चौधरी से हमने उस दिन बात की थी, पहले दिन जब हमने मुहिम शुरू की थी, क्या रिस्पॉन्स राजदेवी चौधरी का रहा था?
एक तो मैं इस पूरे मामले पर आपको संज्ञान दिलाते हुए ये बताना चाहूँगा कि गाजियाबाद के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक श्रीमान धर्मेंद्र यादव जी, पूरा जनपद गाजियाबाद उनकी रेस्पेक्ट करता है।
हम्म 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 हम्म
पूरे उत्तर प्रदेश में एक सीनियर I P S और ईमानदार और अच्छे I P S की नज़रों से देखे जाते हैं।
हम्म हम्म
चुनाव आयोग ने चुनाव के समय में उनको एक एक जाति विशेष का होने के कारण हटा दिया गया था।
हम्म जी।
बाद में उनकी बहाली की गई और जनता को दुख भी हुआ था कि उनको ऐस चुनाव आयोग को ऐसा नहीं करना चाहिए था।
हम्म
निष्पक्ष छवि के व्यक्ति हैं, आज तक कोई आरोप नहीं लगा और रोड पर रह करके खुद गश्त करते हैं, खुद सिविल वर्दी में ऑन रोड रह करके चेकिंग करते हैं, सारे अभियान चलाते हैं।
हम्म बिल्कुल। हम्म
आज सवाल उनकी मंशा पर भी है।
तो फिर इस पूरे मामले में क्या हुआ?
मंशा, आज सवाल उनकी मंशा पर भी ही है कि जिनके जिनके नाम से ही जो है गाजियाबाद पुलिस के अधिकारी, एस एच ओ वगैरह, सी ओ वगैरह और चौकी प्रभारी खौफ खाते हैं कि कुछ गलत ना हो जाए हमसे।
हम्म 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 हम्म
आज भी ये दहशत है। आखिर वो अधिकारी इस मामले में क्यों ऐसा संवेदनशील है?
बिल्कुल, सवाल यही है कि आखिर इस तरीके के अधिकारी भी इस पूरे मामले में क्या कुछ कर रहे हैं?
जवाब बात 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 जो है बात समझ से परे है, बात समझ से परे है।
क्या क्या इस देश में दो तरीके के कानून हैं? क्या अमीरों के लिए कानून अलग है, गरीबों के लिए कानून अलग है? क्या इसी मंशा से गरीबों के लिए कार्रवाई की जाती है और अमीरों को छोड़ दिया जाता है? कॉलर हमारे साथ, उनसे जानते हैं उनका क्या कुछ पूरे मसले पर कहना है। जी नमस्कार, क्या कहना है आपको?
नमस्कार, मैं सबसे पहले मैं आपको बधाई देता हूं, आप ऐसी छोटी छोटी खबरों को बड़े मुद्दा बना के उठा रहे हो। एक महिला को इंसाफ देना जो न्यूज चैनल आज टी आर पी के तौर पर भाग रही है, सबसे पहले आप इन ऐसे मुद्दे को उठा रहे हैं, समाज में एक मैसेज आता है, पॉजिटिव मैसेज।
जी
जब एक महिला को जो मैं आप मैं आपकी खबर देख रहा हूँ, पिछले तीन दिन से आप ये खबर चला रहे हो, एक महिला जो सरकारी टीचर है, अगर उसको समाज में इंसाफ नहीं मिलता है, पिछले तीन दिन से एक चैनल खबर को दिखा रहा है, उसको इंसाफ नहीं मिलता है, तो सोचिए एक आम नागरिक, एक आम पब्लिक उत्तर प्रदेश में क्या हाल होता होगा। हम TV पे लगातार ये खबरें देखते हैं उत्तर प्रदेश में महिलाओं का क्या हाल हो रहा है और इस तरह की खबरें, पता ना जाने कितनी महिलाएं इस तरह का शिकार होती होगी। मैं आपका इस बात के धन्यवाद देता हूँ जो आप इस खबरों को उठा रहे हो। शुक्रिया।
जी शुक जी शुक्रिया। जाहिर है जिस तरीके से मसला उठा है, लोगों ने बढ़ चढ़कर इस पूरी मुहिम में सुदर्शन न्यूज के साथ लोग आए हैं, लोग अपनी लगातार प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। आप भी हमसे जुड़ सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं और इस पूरे मसले पर पुलिस का जो रवैया ममता के लिए रहा है वो कितना सही है, इस पर अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंचा सकते हैं। एक और कॉलर हमारे साथ, उनसे जानते हैं वो क्या कुछ कहना चाहते हैं। जी नमस्कार, कहिए आपको क्या कहना है?
हाँ सर।
जी
सर हेलो।
जी बोलिए।
हाँ सर हेलो।
जी कहिए, क्या कहना है आपको?
जी सर, वो मैं बोल रहा हूँ ममता सर इंसाफ मिलनी चाहिए सर।
जी
जी सर हेलो।
जी बोलिए।
सर ममता को इंसाफ मिलनी चाहिए सर। Sir hello.
चलिए, संपर्क शायद यहां पर सही तरीके से नहीं हो पा रहा है, कोई तकनीकी खामी है, लेकिन जाहिर है जिस तरीके से लोगों की प्रतिक्रियाएं आ रही हैं, लोग ममता की मदद के लिए आगे आ रहे हैं, तमाम प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंच रही हैं और लोग बताना चाहते हैं कि किस तरीके का जो कार्रवाई का तरीका है उत्तर प्रदेश पुलिस का वो कितना गलत रहा है। जाहिर है उत्तर प्रदेश पुलिस पर कई बार सवाल उठते रहे हैं। ये मसला अब सिर्फ ममता का नहीं है, इससे पहले भी बदायूं से लेकर अब तक जितनी घटनाएं हो चुकी हैं उन तमाम चीजों के लिए राज्य सरकार पर सवाल उठते रहे हैं। और एक बार फिर से एक महिला इन तमाम अधिकारियों का, राज्य प्रशासन का और उन लोगों का जो इस मम, ममता के साथ अन्याय करने के लिए उत्तरदायी हैं, उनसे ममता कहीं ना कहीं जानना चाहती है आखिर उसके साथ ऐसा क्यों किया गया, उसके पांच महीने के बच्चे के साथ ऐसा क्यों किया गया है। हमारे साथ सुदीप साहू साहब अधिवक्ता लगातार बने हुए हैं। सुदीप जी, आपसे भी जानना चाहूंगा, क्या ये पूरा जो प्रकरण है अगर शुरुआत से देखा जाए, एस डी एम साहब की जो जिस तरीके का उन्होंने फैसला लिया, क्या मंशा थी? क्या वो एक शिक्षिका जो एक स्कूल में मोरल की टीचर है या फिर वो बच्चों को पढ़ाती है, वो इस बारे में नहीं सोच सकते थे कि एक शिक्षिका क्या वहां का लॉ एंड ऑर्डर खराब कर सकती है?
ये तो सबको पता है कि गाजियाबाद में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन किन लोगों ने खराब कर रखी है, और वो सारे लोगों के बारे में सब पुलिस भी जानती है कि यहाँ पे गुंडागर्दी का राज किन लोगों का है और उनके खिलाफ क्या एक्शन करने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म
लेकिन पुलिस में इतना दम नहीं है कि वो उनके खिलाफ एक एक्शन ले सके, क्योंकि पुलिस पूरी तरीके से दबाव में काम कर रही है, बड़े लोगों की, शासन के दबाव में।
जी जी
उसको इस वक्त ये नहीं देखना है कि न्याय क्या है और अन्याय क्या है, वो ये सिर्फ ये देखती है कि मेरे ऊपर कितना बड़ा दबाव आया है कार्रवाई ना करने का, उसके तहत काम करती है।
जी
उनका विवेक अविवेक से कोई लेना देना नहीं है। इनको तो अपनी चाटुकारिता करके अपने नंबर बढ़ाने हैं शासन के अंदर, तो उसके चक्कर में ये लगे रहते हैं।
जी
वरना न्याय दिलाने के लिए इस महिला के लिए पूरा प्रशासन एकजुट हो सकता था। ऐसा कोई कानून इनको रोकता नहीं, किसी की मदद करने के लिए कोई कानून नहीं रोकता है।
जी
हर कानून कहता है कि गरीब की और लाचार की मदद करो, कोई कानून ऐसा नहीं है जो मना करे कि किसी की मदद नहीं होनी चाहिए। लेकिन क्या है, यहाँ तो मनसा ही उल्टी है कि हमने मदद नहीं करनी है, तो इसलिए वो कुछ ना कुछ पंगाबाजी करो और जो पीड़ित व्यक्ति है उनको जेल भिजवाओ, उनको मोरली इतना डाउन कर दो कि वो दोबारा से हिम्मत ना कर सके न्याय प्राप्त करने की।
जी।
ये
विपिन कहीं जी विपिन गौर जी मेरे साथ लगातार जुड़े हुए हैं।
दुखद परिस्थितियां हैं।
विपिन, कहीं ना कहीं अगर देखें पूरे मसले पर, जो पुलिस की जो पूरी कार्रवाई का जो तरीका रहा है वो कहीं काफी ज्यादा संदेह संदेह के घेरे में है। कहीं ना कहीं जो परिवार वाले हैं वो पुलिस के टच में थे, वो लगातार पुलिस के संपर्क में थे। जब वो पुलिस वाले को कॉल करते हैं तमाम जो परिवार वाले हैं महिला के, तो पुलिस एकदम से कार्रवाई करती है। क्या यही तरीका होता है एक पुलिस का कार्रवाई करने का कि महिला को आप उठाइए, अस्पताल पहुंचा दीजिए, उसके बाद जेल पहुंचा दीजिए?
देखिए, महिला के साथ तो इतनी ज्यादती हो रही है, मगर वो जो छोटा बच्चा है, आप सोच के रूह कांप जाती है कि पांच महीने के बच्चे को उन्होंने अपनी माँ के साथ जेल डाल दिया।
हम्म हम्म
यहाँ पर देखा जाए तो अगर हमारे उच्च न्यायालय भी होते हैं, वहां पर पता चलता है कि बच्चे के साथ उसकी माँ है, माँ मान के चलिए कि किसी महिला ने कुछ ऐसा किया, उसको जेल डालना है, तो बच्चे की वजह से उसे छोड़ दिया जाता है।
जी।
मगर उत्तर प्रदेश में कानून इत, इतना उल्टा हो गया है कि उत्तर प्रदेश में आप सिर्फ अगर आपके पास पैसा पैसा है या आप क्रिमिनल हैं तो आप मजे से रह सकते हैं, और आप क्रिमिनल नहीं है, सीधे साधे आदमी है, तो उत्तर प्रदेश छोड़ के चले जाइए। साफ साफ मैसेज है मेरे ख्याल से उत्तर प्रदेश सरकार का, क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुखिया अपने भाषणों में कह देते हैं जी रेप कर दिया तो कोई बात नहीं, गलती कर दी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कह देते हैं किसी रेप के बाद आपके साथ तो नहीं हुआ। तो जब जहाँ के मुखिया, जहाँ के जो मेन लीडर है, मुख्यमंत्री जब ऐसा भाषण दे सकते हैं तो पुलिस क्या काम करेगी? पुलिस तो आप देखेंगे तो सिर्फ अमीरों के और जितने भी पॉलिटिशियंस हैं उनके उंगलियों में खेल रही है, क्योंकि उनके सामने नंबर बनाने हैं, अपना पद बढ़ाना है, सब इंस्पेक्टर से इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर से उसके बाद एस एस पी तक पहुंचना है। तो ये सिर्फ एक खेल बनाने वाली बात है। और इस महिला के साथ जो जास्ती हुई है, मैं आपको एक किस्सा और बताता हूँ।
बिल्कुल
कुछ दिनों पहले का ही एक महिला कंप्लेंट कराने गई तो पुलिस वाले बोलते हैं एफ आई आर दर्ज करेंगे, इससे हमारा क्या फायदा होगा। तो ये उत्तर प्रदेश पुलिस का है हाल।
बिल्कुल।
जिस
और आप आपके चैनल के माध्यम से आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि कोई एक मीडिया एक ऐसा है जो कि समाज की हकीकत में जो चीजें दिखानी चाहिए उन चीजों को TV पे दिखा रहा है और प्रशासन को सूचित कर रहा है कि आपके द्वारा ये गलत हो रही है। मगर उत्तर प्रदेश तो उत्तर प्रदेश है। मैं मैं मैं, मैं कोशिश करता हूं, मैं चाहता हूं कि आपके चैनल के माध्यम से ये मामला जो है ये सेंट्रल में पहुंचे और सेंट्रल से इस मामले पे कार्रवाई हो और जिन जिन लोगों ने, जिन जिन पदाधिकारियों ने इस महिला को जेल में डाला है और इसके खिलाफ, इसके Against में कंप्लेंट करी है, उनके खिलाफ सेंट्रल गवर्नमेंट से सख्त कार्रवाई। क्योंकि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट में क्या होगा, कुछ दिन के लिए सस्पेंड कर देंगे, उसके बाद दोबारा ज्वाइनिंग।
जी कहीं बिल्कुल कहीं ना कहीं राज्य सरकार पर भी सवाल उठ रहे हैं।
तो
जिस राज्य सरकार के मुखिया ये कहते हैं कि लड़कों से अक्सर गलतियां हो जाया करती हैं, रेप के मामले पर अगर इस तरीके के बयान किसी राज्य सरकार के मुखिया दे सकते हैं तो आप समझ सकते हैं कि एक राज्य की पुलिस किस तरीके का व्यवहार वहां की महिलाओं के साथ, जो लोग या जो महिलाएं उनसे व्यवहार न्याय चाहती हैं उनके साथ किस तरीके का व्यवहार यहाँ पर किया जा सकता है। जी राजीव जी, आप कुछ कहना चाहते हैं?
अभी वरिष्ठ पत्रकार विपिन गौड़ जी ने बताया कि उत्तर प्रदेश सरकार ज़्यादा से ज़्यादा इनके खिलाफ कार्रवाई कर देगी, फिर बहाल हो जाएंगे।
हम्म
मेरा तो सवाल ये है मनसा, मुझे तो इस बात में भी संदेह है कि उत्तर प्रदेश सरकार कार्रवाई करेगी भी आखिर या नहीं करेगी।
बिल्कुल।
मसला इस बात का है कि अगर आप उत्तर प्रदेश में रह रहे हैं और आप किसी मामले में वादी हैं तो आपको प्रतिवादी जरूर बनना पड़ेगा, वरना पुलिस आपको प्रतिवादी बना देगी।
हम्म हम्म जी।
अगर आप किसी मामले में वाद दर्ज कराने गए हैं, दूसरी पार्टी को बुलाएगी, कहेगी आपके खिलाफ लिख के दे रहे हैं, बोले क्या करें, कि आप क्या करें, बोले आप भी कुछ लिख के दो इसके खिलाफ, दबाव बनेगा, क्रॉस केस होगा, समझौता होगा।
हम्म हम्म बिल्कुल, स्थिति यहां तक आ चुकी है, ये कानून व्यवस्था हो गई है। बिल्कुल, सवाल यही है कि कानून व्यवस्था का अगर ये हाल होगा तो किस तरीके से लोगों को न्याय मिलेगा। ममता जैसी महिलाओं के साथ किस तर, इसी तरीके का व्यवहार होता रहेगा।
और इस मामले
एक और कॉलर है मेरे साथ, उनसे जानते हैं वो क्या कुछ कहना चाहते हैं। जी नमस्कार, क्या कहना है आपको?
Okay sir, okay.
जी
हाँ सर, नमस्कार सर।
जी बोलिए।
सर मैं कहना चाहता हूँ ये लेडीज जो है बेचारी परेशान है इतनी, इसकी हेल्प करो ना आप बहुत ज़्यादा।
जी जी धन्यवाद। लगातार हम कोशिश यही कर रहे हैं कि ममता की मदद की जाए, इसीलिए सुदर्शन न्यूज लगातार इस मुहिम को आगे बढ़ा रहा है। ममता को न्याय दिलवाने की हम पुरजोर कोशिश कर रहे हैं और इस मुहिम का असर जो है वो भी दिखने लगा है। एक और कॉलर हमारे साथ है, वो भी क्या कुछ कहना चाहते हैं, आइए सुनते हैं। जी नमस्कार, क्या कहना है आपको?
हेलो।
जी बोलिए।
हाँ सर, बोलने का ये है कि ममता नाम की एक जो औरत है उसको क्या क्यों आखिर यूपी सरकार ने जेल में डाल दिया है?
जी जी धन्यवाद। हम भी यही जानना चाहते हैं कि आखिर ममता के साथ इस तरीके का व्यवहार क्यों?
या यहाँ पर लेडीज के नाम पर है Bharat माता, उ, उसके साथ इतना अन्याय।
बिल्कुल, सवाल यही है कि राज्य सरकार एक महिला के साथ, वहां के प्रशासनिक अधिकारी, वहां की पुलिस इस तरीके का व्यवहार एक महिला के साथ कैसे कर सकती है जिसके पास पांच महीने का बच्चा है, एक शिक्षिका है वो, और उस पर आरोप लगाया जाता है कि वो लॉ एंड ऑर्डर खराब कर रही है। क्या वास्तव में पुलिस महिला के खिलाफ षड्यंत्र कर रही थी? क्या वास्तव में पुलिस और महिला के ससुराल वाले आपस में मिले हुए थे? सवाल यही है। तमाम अधिकारियों से, एस एस पी हो, एस ओ हो, हम तमाम लोगों से संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई भी अधिकारी फोन पर आने को तैयार नहीं है। महिला आयोग जो राज राजदेवी चौधरी हैं, सदस्य हैं महिला राज्य महिला आयोग की, हमने उनसे भी संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने भी फोन पर आने से साफ इनकार कर दिया। कोई भी हमारा फोन उठाने के लिए तैयार नहीं है, इस मामले पर बोलने के लिए तैयार नहीं है। संदीप साहू साहब, सुदीप साहू साहब, आपसे भी जानना चाहूंगा, अब कार्रवाई जो है इन पुलिस अधिकारियों के खिलाफ किस तरीके से की जा सकती है?
एक्चुअली क्या है कि इसमें करना तो सब कुछ शासन नहीं है, ठीक है, क्योंकि उत्तर प्रदेश का मतलब ये है कि आप पत्थरों से, पत्थरों की दीवारों से अपना सर टकरा रहे हैं।
जी जी।
लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि उत्तर प्रदेश की जनता के सर इतने कमजोर नहीं हैं, वो सर टकरा करके दीवारों को तोड़ देगी और लेडीज को न्याय दिलाने के लिए हर भरसक प्रयास करेगी। और कल आप देखिएगा कि हम लोग और राजीव शर्मा जी जा करके पहले तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब से मिलेंगे और प्रोटेक्शन ऑफिसर से मिलेंगे, भैया तुमने क्या किया अब तक इस मामले में, और हम आर टी आई लगा के भी पूछेंगे पूरे।
जी सुदीप जी सुदीप साहू साहब, मैं आपको यहाँ रोकना चाहूंगा।
मैं आप
फिलहाल मेरे साथ ममता शर्मा जो राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष मौजूद है। ममता शर्मा जी, सुदर्शन न्यूज में स्वागत है आपका। ये पूरा मसला ममता जी आपके सामने हमने रखने की एक कोशिश की है, लेकिन सवाल यह है कि आखिर जो राज्य सरकार है उस तर, उसका इस तरीके का रवैया, पुलिस प्रशासन का इस तरीके का रवैया, आखिर ममता को इस तरीके के हालातों का सामना क्यों करना पड़ा?
देखिए, ममता जी को तुरंत स्टेप लेना चाहिए था और उनको एक्सपेल कर देना चाहिए था, तो शायद ये लम, ये किस्सा इतना लंबा नहीं जाता।
जी।
लेकिन इतनी बड़ी गलती पे लगातार वो अपने आदमी को डिफेंड कर रही हैं, ये बहुत गलत है।
जी,
एक तरफ हम महिला सुरक्षा की बात करते हैं, महिला सम्मान की बात करते हैं, मेरे ख्याल से आजादी के पहली बार, आजादी के बाद पहली बार किसी सांसद ने इतने गंदे शब्द, जिसे मैं अपराध कहूंगी, मैं स्टेटमेंट नहीं कहूंगी, काम में लिए हैं, ऐसे आदमी को पार्लियामेंट में बैठने का कोई अधिकार नहीं होना चाहिए।
जी, जी। ममता
और आ, मैंने सुमित्रा महाजन जी को भी चिट्ठी लिखी है, जो स्पीकर हैं, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर को भी लिखी है, प्रेसिडेंट को भी लिखी है कि इनको एक घंटा भी पार्लियामेंट में बैठने का अधिकार नहीं है, इनको एक्सपेल किया जाए।
जी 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 ममता जी, बिल्कुल तापस पाल के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और जिस तरीके के आपके स्टेटमेंट्स पहले आए हैं वो हमने सुने हैं, जिसमें आपने कहा है कि सख्त से सख्त कार्रवाई जो है तापस पाल के खिलाफ होनी चाहिए।
बिल्कुल।
लेकिन मैं आपसे यह भी जानना चाहता हूं कि ममता के साथ जो कुछ हुआ है राज्य सरकार की तरफ से, पुलिस अधिकारियों की तरफ से, अब क्या महिला आयोग अपनी तरफ से कोई पहल करेगा जिससे इन तमाम अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की जाए?
बिल्कुल हम करेंगे पहल, क्योंकि वो भी एक महिला है, उनके खिलाफ अगर कुछ हुआ है तो महिला आयोग उनके साथ है, ऐसा कुछ नहीं है।
जी
लेकिन जो तपस वाला मामला है उसके लिए मैं यही कहूंगी कि तुरंत एक्शन ले लेना था तो शायद ये नौबत नहीं आती।
जी, धन्यवाद ममता शर्मा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस तमाम जानकारी के लिए। जाहिर है जिस तरीके से यहां पर पूरा मामला उठाया गया है उसका असर जो है दिखने लगा है। सुदर्शन न्यूज की मुहिम जो है यहां पर रंग लाने लगी है। हमारे साथ जो लोग जुड़े उन तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। राजीव शर्मा जी, आप लगातार सुदर्शन न्यूज के साथ कंधे से कंधा मिलाकर इस पूरी मुहिम में जुड़े रहे हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और उम्मीद है कि अब ममता को न्याय जो है प्रशासन की तरफ से दिया जाएगा। विपिन विपिन गौर जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और साथ साथ साहू साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ इस पेशकश में इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए सुदर्शन न्यूज। जय हिंद।